हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे फेजेस ऑफ टीचिंग के बारे में। सो, आपको पता है कि टीचिंग के बहुत ज़्यादा फेजेस हैं, एग्ज़ाम में इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आ जाता है, तो हम पूरा फेजेस ऑफ टीचिंग को बारीकी से डिस्कस करेंगे कि ताकि आप इसे अच्छे से समझें। अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ गया तो आप इसे आसानी से कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फेजेस ऑफ टीचिंग।
इसके लिए क्या करना पड़ता है, देखिए सिस्टमेटिक प्लानिंग से चलना पड़ता है। देखिए मान लीजिए क्लास में आपको टीचर पढ़ाते हैं तो वो आपको सिस्टमेटिक वे से चलाते हैं। जैसे आपको मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ कि जैसे मैं आपको Paper 1 का पूरा कोर्स कराऊंगा यूनिट 1 से लेकर 10 तक। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिस्टमेटिक वे से चल रहा हूँ। मैंने कोई भी यूनिट स्टार्ट नहीं किया। सबसे पहले मैंने पहला यूनिट Teaching aptitude का स्टार्ट किया। स्टार्टिंग से आपको मैं सारी चीज़ें करवाऊंगा। जब हमारा टीचिंग खत्म हो जाएगा फिर मैं ले-, फिर मैं यूनिट नंबर 2, 3, 4, 5 करते करते 10 तक आऊँगा। ये क्या है, ये सिस्टमेटिक वे से चलाना है। तो सिस्टमेटिक वे से क्या होता है, ये चलाते हैं। देखिए टीचिंग बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क है, लेकिन अगर हम सिस्टमेटिक वे से चलते हैं इसमें तो ये जॉब ईजी एंड सक्सेसफुल बनती है। Teaching is to be considered in terms of various steps and the steps constituting the process are called phases of teaching. अब देखिए जो इसमें वेरियस स्टेप्स हैं, यानी कि टीचिंग के जो वेरियस स्टेप्स होते हैं, तो इसी को जैसे ये चलते रहते हैं चलते रहते हैं, इसी प्रोसेस को हम फेजेस ऑफ टीचिंग कहते हैं। सो देखिए यहाँ पे Philip W Jackson thinks that if we are to obtain a complete description of teaching activity, activity we must consider what the teacher does before and after regular in the class. अब देखिए यहाँ पे फिलिप डब्ल्यू जैक्सन कहते हैं कि अगर हम सोचते हैं कि अगर हमें Teaching aptitude को बहुत करीब से जानना है, हमें उसके बारे में पूरा पता करना है कि टीचिंग होती क्या है, तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि टीचर क्लास में आने से पहले क्या करते हैं और क्लास में जाने के बाद क्या करते हैं। यानी कि उनका कहने का ये मतलब है, अगर हमें टीचिंग को अच्छे से जानना है, उसका पूरा डिस्क्रिप्शन आपको चाहिए, ए टू जेड आपको चाहिए कि टीचिंग होती क्या है, तो टीचर क्लास में आने से पहले और जाने के बाद रोज़ क्या करते हैं वो जानना सबसे ज़रूरी है। सो देखिए यहाँ पे Jackson analysis, Jackson analysis the teaching systematically in 3 steps. अब देखिए जैक्सन जो है उन्होंने टीचिंग को 3 स्टेप्स में बांटा है। There are 3 steps of phases of teaching. So पहला है प्री एक्टिव फेज, जिसे हम कहते हैं प्लानिंग स्टेज। ये होता है क्लास में जाने से पहले, यानी कि जब टीचर लेसन को प्लान करते हैं। फिर आता है इंटरेक्टिव फेज, यानी कि इम्प्लीमेंटेशन स्टेज।
जब टीचर क्लास में आके पढ़ाते हैं। नेक्स्ट आता है post active phase evaluation stage. जब टीचर पढ़ा के चले जाते हैं तो एवेल्यूशन देखा जाता है कि टीचर ने अच्छा पढ़ाया या बुरा पढ़ाया, यानी कि पहले क्लास में जाने से पहले वाला फेज़, फिर क्लास में पढ़ाने वाला फेज़, फिर पढ़ाने के बाद बच्चों के द्वारा मूल्यांकन वाला फेज़। तो ये स्टेप्स हैं टीचिंग, उसमें फेजेस ऑफ टीचिंग के। तो आइए इसे एलेबरेट करते हैं। तो देखिए पहला है pre active phase. Pre active phase क्या है? देखिए प्लानिंग स्टेज। देखिए हमें कोई भी काम करना होता है तो हम सबसे पहले इसकी प्लानिंग करते हैं कि ताकि वो काम अच्छे से हो जाए। बिना प्लानिंग के चलेंगे आपका होगा नहीं। जैसे मान लीजिए आप ugc NET की तैयारी करते हैं तो आपको प्लानिंग के साथ चलना पड़ेगा कि आपका सिलेबस आपको कवर करना पड़ेगा। बिना प्लानिंग के एग्जाम देंगे तो आपका कभी भी एग्जाम क्वालिफाई नहीं होगा। तो सबसे बड़ा ज़रूरी है कि प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए टीचर ने मान लीजिए कुछ भी पढ़ाना है तो सबसे पहले वो प्लान करके आते हैं कि हमें क्या पढ़ाना है अगले दिन, उसकी पूरी तैयारी करते हैं। तो देखिए pre active phase as a name implies is considered, is concerned with the preparation of teaching. अब देखिए प्री एक्टिव फेज क्या है, इसके नाम से पता चलता है कि ये टीचिंग की प्रेपरेशन है। Before actual classroom teaching a teacher has to perform many task. अब देखिए क्लास में पढ़ाने से पहले जब टीचर प्लानिंग करते हैं तो उन्हें बहुत सारे देखिए टास्क जो है वो होते हैं। यानी कि देखिए जो एक्चुअल क्लासरूम है, एक्चुअल क्लासरूम मतलब अभी वो क्लास में गए नहीं हैं लेकिन उनको कल जाके क्लास में पढ़ाना है, उसके पहले जो लेसन तैयार करते हैं उन्हें बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। परफॉर्म मैनी टास्क का मतलब ये है यहाँ पे कि जैसे मान लीजिए कि आपको उन्होंने कोई टॉपिक पढ़ाना है, अब वो टॉपिक आपको पूरा कंप्लीट पढ़ाएंगे कि ताकि मान लीजिए आपका कोई डाउट हो वो साथ में क्लियर कर पाएँ। यानी कि टीचर को अगर मान लीजिए आपको एक टॉपिक पढ़ाना है उसके लिए वो काफ़ी रिसर्च करके आते हैं, काफ़ी कुछ करके आते हैं कि ताकि आपको वो चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए। तो इसीलिए क्लास में जाने से पहले वो काफ़ी जो टास्क परफॉर्म, अ, करते हैं। सो नेक्स्ट है these task include such as preparing lesson plan. अब देखिए टास्क है कौन से, लेसन प्लान करने के लिए कि कौन सी चीज़ पढ़ानी है, arranging furniture and equipment within classroom. आप क्लास में देखिए कि कौन सी चीज़ें, मान लीजिए कि टीचर आपको क्लास में पढ़ाएंगे तो उनके लिए देखिए फर्नीचर ज़रूरी है। फर्नीचर क्या है कि देखिए जैसे मान लीजिए कि ब्लैक बोर्ड लगा हो, वाइट बोर्ड लगा हो या स्मार्ट बोर्ड जैसे आज होता है वो लगा हो, तो अगर स्मार्ट बोर्ड है तो साथ में, अ, में, अ, प्रोजेक्टर लगा हो, अगर वाइट बोर्ड है साथ में मार्कर हो, ठीक है, ब्लैक बोर्ड है तो साथ में डस्टर हो, यानी कि उनको किस अकॉर्डिंग कोई चीज़ पढ़ानी है वो सारे इक्विपमेंट उनके पास होने चाहिए। मैनिंग पेपर्स, ठीक है, studying test report, reading section of text book etcetera. आप देखिए ये सारी चीज़ें काम में आती है, मैनिंग पेपर, ठीक है, स्टडी टेस्ट रिपोर्ट्स।
जो टेस्ट रिपोर्ट है उन्हें स्टडी करना पड़ता है। साथ में रीडिंग सेक्शन, अब देखिए जो टेक्स्ट बुक वो पढ़ाते हैं जिससे उन्हें पढ़ाना है, तो उसमें क्या होता है कि वो टेक्स्ट बुक के सेक्शन को रीड करते हैं, यानी कि कितना कितना पढ़ाना है। सेक्शन मतलब कि जो पैराग्राफ होते हैं वो उनको अच्छे से पढ़ते हैं कि आपको कैसे पढ़ाना है। अब देखिए the phase is therefore called the planning stage, यानी कि इसे क्या कहते हैं, प्लानिंग स्टेज। अब देखिए होता क्या है कि टीचर क्लास में जाने से पहले लेसन प्लान करते हैं तो उसे हम कहते हैं प्लानिंग स्टेज। तो देखिए इसके पॉइंट देखें यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे, यहाँ पे देखिए पॉइंट है planning aspects at pre active phase. अब देखिए प्लानिंग एस्पेक्ट्स क्या है प्री एक्टिव फेज के। सो देखिए सबसे पहले यहाँ पे this phase includes all this activities which a teacher performs before entering the classroom. This stage involve the following activities. अब देखिए आपको मैंने पहले भी बता चुका हूँ जैसे कि जो टीचर क्लास में जाने से पहले जो परफॉर्म करते हैं, यानी कि जो लेसन प्लान करते हैं, वही यहाँ पे प्री एक्टिव फेज है, वही यहाँ पे प्लानिंग एस्पेक्ट है। अब देखिए बहुत सारे हैं ये, तो जैसे पहला कौन सा है, द फॉर्मुलेशन और फिक्सिंग अप द गोल. अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले उनको क्या करना पड़ता है कि जो उनका गोल है वो उन्हें फिक्स करना पड़ता है कि वो करे क्या। अब देखिए the teacher formulates in detail the instructional objectives in behaviour terms by using the taxonomy of educational objectives. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो टीचर है, जो उनके जो टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स है, अब देखिए जो एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव है, तो देखिए उनको वो एलेबोरेट करते हैं, यानी कि उनको वो क्या करते हैं, उनको वो फॉर्मुलेट्स करते हैं कि ताकि जो चीज़ें उनको बताई गई हैं वो उनको ध्यान में रखते हुए अपने लेसन को प्लान करें। यानी कि देखिए ऐसा है कि जो टीचर होते हैं, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव है क्या, वो चीज़ों को क्यों पढ़ाना चाहते हैं, जो टॉपिक उन्होंने चुना है वे क्यों पढ़ाना चाहते हैं, किस हिसाब से पढ़ाना चाहते हैं, बच्चों को वो क्या सिखाना चाहते हैं, जो चीज़ लिखी हुई होती है वो उनको ध्यान में रखते हुए अपने अकॉर्डिंग उसे तैयार करवाते हैं अपने शब्दों में। सो नेक्स्ट है objectives are determined according to students psychology and needs of the society and the school. अब देखिए जो स्टूडेंट हैं उनकी साइकोलॉजी, सोसाइटी एंड जो स्कूल्स हैं, ठीक है, स्कूल्स की क्या ज़रूरतें हैं, क्या चीज़ें हैं, उसके अनुसार क्या होता है, उसके अकॉर्डिंग क्या है, ये सारे जो ऑब्जेक्टिव्स है वो तय किए जाते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए हमारी सोसाइटी में क्या चल रहा है, हम उन वही बच्चों को सिखाएंगे क्योंकि देखिए उन्हें सोसाइटी में रहना है। अब छात्रों का साइकोलॉजी क्या है, मनोविज्ञान क्या है छात्रों का, यानी कि स्टूडेंट्स का साइकोलॉजी क्या है, उसको ध्यान में रखते हुए हमें वो चीज़ें करवानी पड़ती हैं, टीचर वही चीज़ें करवाते हैं। Objectives are determined according to what change teacher expects in student by achieving these objectives. अब देखिए कि ये जो चीज़ें यानी कि जो टीचर होते हैं वो स्टूडेंट्स में, वो स्टूडेंट्स में इन ऑब्जेक्टिव्स के द्वारा क्या-क्या चेंज करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कि टीचर ने देखा है कि बच्चे जो हैं वो, अ, पढ़ाई में बहुत पीछे हैं, लेकिन उन्हें बनना सब कुछ है, लेकिन वो पीछे हैं, कुछ बच्चे क्लास में पीछे हैं। अब उनका ऑब्जेक्टिव क्या है कि बच्चों को पढ़ा के आगे लेके जाना कि ताकि वो अपने लाइफ में कुछ कर सकें। तो इसी को ध्यान में रखते हुए देखिए वो उनमें चेंजेस करते हैं। चेंजेस क्या है, जो उनका नेगेटिव एटीट्यूड है वो उसे पॉजिटिव में चेंज करते हैं। सो नेक्स्ट है selection of the content और subject matter is to be taught. अब देखिए जो कंटेंट है क्लास में क्या पढ़ाना है, क्या चीज़ें पढ़ानी है, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना है, पढ़ाना है, ये चीज़ें सेलेक्ट करना। देखिए after fixation of teaching objectives teacher decide about the content to be present before learner. अब देखिए क्लास में बच्चों को क्या पढ़ाना है, कौन सा टॉपिक पढ़ाना है, ये कौन डिसाइड करता है, ये टीचर डिसाइड करते हैं कि आज बच्चों को ये पढ़ाना है। अब देखिए वो अपनी मर्जी से पढ़ाएंगे नहीं, ऑब्वियसली बात है कि जो उनके सिलेबस में होगा वो वही चीज़ को पढ़ाएंगे। सो वो एक टॉपिक सेलेक्ट करते हैं, टॉपिक सेलेक्ट करने के बाद वो देखते हैं कि ये बच्चों को कैसे पढ़ाएं। सो यही सारी चीज़ें इसमें आती है कि वो पहले टॉपिक को डिसाइड करते हैं कि कौन सी चीज़ें पढ़ानी जानी है, ठीक है। उसको ये भी ध्यान में रखते हैं साथ में कि जो चीज़ें पढ़ानी है क्या उनके पास वो पूरे इक्विपमेंट हैं पढ़ाने के लिए, वो चीज़ें। For content selection following points should be kept in mind. अब देखिए होता क्या है कि जैसे कंटेंट का सिलेक्शन होता है तो कुछ बातें जो ध्यान में रखनी पड़ती हैं, वो बातें क्या है देखिए, जैसे, अ, द डिमांड ऑफ सिलेबस, क्या जो वो पढ़ाने जा रहे हैं वो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, क्या सिलेबस डिमांड करता है, क्या उनके सिलेबस में है। The entry behaviour of the accepted learner. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो, अ, जो लर्नर्स हैं क्या वो उसे एक्सेप्ट, अ, एक्सेप्ट कर पाएंगे, यानी कि जो, जो उन्होंने पढ़ाया है क्या स्टूडेंट के वो समझ में आएगा, लर्नर के समझ में आएगा। Level of motivation of learner. अब देखिए जो स्टूड-, जो लर्नर है उनका लेवल क्या है मोटिवेशन का, यानी कि उन्हें किस गहराई में पढ़ाना है, किस हिसाब से वहाँ पे पढ़ाना है। Teachers preference for assessment related to the content. अब देखिए कि जो टीचर प्रेफरेंस किसे देते हैं, कंटेंट के असेसमेंट से, यानी कि देखिए जो टीचर बच्चों को जो चीज़ पढ़ाते हैं, ठीक है, जो कंटेंट पढ़ाते हैं वो कैसा है, किस हिसाब से है, ये टीचर डिसाइड करते हैं।
सो नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए, the arrangement of ideas and style of teaching. अब देखिए जो आइडिया को अरेंज करना या जो टीचिंग का स्टाइल है वो कैसे होता है। देखिए after selecting the presentable content the teacher arrange the elements of the content in logical and psychological sequence. अब देखिए अगर मान लीजिए टीचर ने कोई कंटेंट सेलेक्ट कर लिया तो फिर बाद में टीचर को होता है कि कंटेंट सेलेक्ट तो कर लिया लेकिन अरेंज कैसे करना है, पहले कंटेंट में कौन सी चीज़ पढ़ानी है, बाद में कौन सी पढ़ानी है, उसका लॉजिक भी साथ साथ होना चाहिए। जैसे मान लीजिए वो कहते हैं कि अंग्रेज़ हमारे भारत में आए, ठीक है, सोलह सौ ईडी में आए, और भारत की आज़ादी कब हुई, 1947 में। अगर वो इस हिसाब से चलेंगे तो आपको पूरा बता देंगे पहले व्यापार करने आए थे, बाद में वो चले गए, ठीक है। अगर मान लीजिए वो कहते हैं कि 1915 में गांधी जी भारत आए, 1947 में आज़ाद हो गया इंडिया और अंग्रेज़ भारत आ गए सोलह सौ एडी में, तो ये सीक्वेंस कुछ कुछ बना ही नहीं, आपके समझ में कुछ आएगा ही नहीं। तो इसलिए अगर उन्होंने कंटेंट चुना है कोई भी, तो वो होता क्या है, वो आपको पहले कंटेंट वो रेडी कर लेते हैं, फिर प्रेजेंट करते हैं कि इसका लॉजिक साथ साथ बनता रहे कि ताकि आपकी समझ में आ जाए। तो देखिए sequencing should be able to assist in the transfer of learning. तो देखिए यहाँ पे क्या है कि जो सीक्वेंस है वो क्या होना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए कि वो जो लर्निंग है वो उसे ट्रांसफ़र करे, यानी कि सीक्वेंस ऐसा बनना चाहिए। सीक्वेंस का मतलब क्या है कि जो आपको स्टेप बाय स्टेप टीचर जी समझा रहे हैं वो सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए, स्टूडेंट को समझ में आ जाए। सिलेक्टिंग इंस्टीट्यूशनल मैथोलॉजी, ठीक है। अब देखिए इंस्टीट्यूशनल मेथड क्या कहता है, ठीक है, वो सारी चीज़ें इसमें आती हैं। जैसे the teacher has to select appropriate strategy and tactics of teaching keeping in view of the content and objective of teaching. अब देखिए यहाँ पे बहुत सारी स्ट्रेटजी हैं कि यहाँ पे देखिए कि सबसे बड़ी बात क्या है कि इंस्टीट्यूशनल जो मैथोलॉजी है वो अपनानी पड़ती है, वो कौन कौन सी होती हैं। सो देखिए यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए टीचर ने जो चीज़ पढ़ाया, अब वो उसे ध्यान में रखेंगे कि जो इक्विपमेंट है, वो जो चीज़ें हैं सारी जो पढ़ाने के लिए वो कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, क्या वो पूरी उनके पास है। अगर उनके पास वो पूरी है तो वो कौन सी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। जैसे मान लीजिए वो आपको क्लास में डायग्राम बना के दिखाएंगे, ठीक है, तो उसके लिए उनके पास क्या चीज़ है।
This operation is very important in the teacher education program. तो देखिए ये जो ऑपरेशन है यानी कि पढ़ाने का, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टीचर एजुकेशन प्रोग्राम में। सो, देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे डेवलपमेंट ऑफ टीचिंग स्ट्रेटजी। अब देखिए डेवलपमेंट ऑफ टीचिंग स्ट्रेटजी क्या है, यानी कि जो टीचिंग स्ट्रेटजी है उसे डेवलप करना। अब देखिए कैसे होता है ये, तो देखिए यहाँ पे लिखा है the teacher should be decided beforehand about teaching about strategy of tricks which has to be which has to use during the course of his classroom teaching, he should decide about. अब देखिए ये है क्या कि मान लीजिए कि जैसे टीचर को क्लास में जो चीज़ पढ़ानी है उसे पहले ही तय करना पड़ता है कि उसे क्लास में पढ़ाना क्या है, क्या ट्रिक्स उसे अपनानी है, क्या स्ट्रेटजी अपनानी है, किस हिसाब से पढ़ाना है, वो सारी चीज़ें उसे क्लासरूम में जाने से पहले डिसाइड करनी पड़ती हैं। तो वो क्या चीज़ें डिसाइड करते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि what sorry when and what device of teaching should be use, यानी कि पढ़ाते वक्त उन्हें कौन सी डिवाइस का इस्तेमाल करना है, कौन सी डिवाइस उसे यूज़ करनी है और क्या यूज़ करनी है। जैसे मान लीजिए कि आपको प्रोजेक्टर पे पढ़ाना है, ठीक है, स्लाइड्स पे पढ़ाना है, तो वहाँ पे आपको क्या करेंगे कि वो आपको आपके लिए प्रोजेक्टर लेके आएंगे, स्क्रीन लेके आएंगे, आपको वहाँ पे वो समझाएंगे। When the teaching aids will be use. अब देखिए टीचिंग एड्स क्या है, यानी कि टीचिंग सपोर्ट सिस्टम, तो वो उनका इस्तेमाल करेंगे टीचिंग एड्स का या टीचिंग सपोर्ट सिस्टम का इस्तेमाल वो करेंगे। वो कब करना है वो वो डिसाइड करेंगे कि जैसे मान लीजिए आपको वो पहले इंट्रोडक्शन देंगे, फिर बाद में कोई पिक्चर दिखाएंगे, फिर उसे समझाएंगे, ऐसे करके। व्हेन रिकैप्चुलेशंस और evaluation etcetera will be done, यानी कि कब उसका मूल्यांकन करना है, यानी कि कब उसको एवेल्युएट करना है, तो ये सारी चीज़ इसमें आएंगी। सो नेक्स्ट है learning experience to be given. अब देखिए लर्निंग एक्सपीरियंस जो है वो भी इसमें आता है। Deciding the duration, place and management of class teaching. अब देखिए इसमें क्या आता है कि जो क्लास है वो उसकी टाइमिंग कितनी होनी चाहिए, जैसे 45 मिनट्स है, 30 मिनट्स है, 60 मिनट्स है, टू आवर्स की क्लास है, और वो कहाँ पे करवानी है उनको, ठीक है। सो क्लास का मैनेजमेंट कैसा रखना है, वो सारी चीज़ें टीचर को डिसाइड करनी पड़ती है। अब मान लीजिए कि टीचर को लगता है कि जो उनका लेक्चर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो क्या करता है कि वो कभी-कभी दो सेक्शंस जो होते हैं क्लास को वो उनको इकट्ठा कर देते हैं। सो नेक्स्ट है यहाँ पे tools be used for evaluation. अब देखिए जो टूल्स हैं वो कौन से उसे इस्तेमाल करने हैं। So this stage is about working out the details of teaching और activities of teacher wants to perform in the class.
Here teacher hypothesis about the possible outcome of his action. अब देखिए यहाँ पे है क्या कि टीचर देखिए मान लीजिए प्लानिंग स्टेज चल रही है, अब यहाँ पे उन्होंने सब कुछ तैयार कर लिया है, तो अब वो देखते हैं कि क्लास में पढ़ाते वक्त उनको कौन सी चीज़ें डिटेल में जो है वो डिसाइड करनी है, वो कौन सी चीज़ क्लास में पढ़ाएंगे, कैसा परफॉर्म करेंगे। सो ये सारी चीज़ें दिमाग में घूमती हैं। अब देखिए उनके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें घूमती हैं कि क्या उन्हें जो टॉपिक तैयार किया है क्या वो ठीक है, क्या वो सही है, जो उन्हें क्लास में पढ़ाना है क्या वो पूरी तरह से उन्होंने तैयार कर लिया है। तो ये सारी चीज़ें हैं वो उनके दिमाग में चलती हैं।
सो देखिए नेक्स्ट आता है यहाँ पे इंटरेक्टिव फेज यानी कि इम्प्लीमेंटेशन स्टेज। अब देखिए इम्प्लीमेंटेशन स्टेज कौन सी होती है कि जो चीज़ें टीचर ने तैयार कर ली है अब वो क्लास में उन्हें पढ़ाएंगे। यानी कि प्लानिंग स्टेज क्या था कि क्लास में जाने से पहले उन्होंने जो लेसन तैयार किया है वो अब क्लास में आने के बाद वो उसे इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे, यानी कि जो चीज़ें उन्होंने तैयार कर ली हैं, रेडी कर ली है पढ़ाने के लिए, वो उसे कैसे पढ़ाएंगे। अब आ रही है टीचर की क्लास में पढ़ाने के लिए जो आता है इंटरेक्टिव फेज में, यानी कि इंटरेक्टिव फेज या इम्प्लीमेंटेशन स्टेज। तो देखिए this phase refers to the execution of the plan made during the pre active phase. यानी कि देखिए यहाँ पे क्या है कि जो उन्होंने प्लान किया था प्री एक्टिव फेज में, अब बारी है उसे लागू करने के लिए। This is actual classroom teaching. अब देखिए क्या है ये एक्चुअल क्लासरूम टीचिंग है, यानी कि जब टीचर क्लास में पढ़ाते हैं वो है actual, actual classroom teaching. This is, uh, sorry, in this phase the teacher gives students the learning experience through some suitable modes. अब देखिए इस फेज में क्या है कि जो टीचर होते हैं वो स्टूडेंट को लर्निंग एक्सपीरियंस के थ्रू काफ़ी जो चीज़ें हैं वो काफ़ी जो सम सुटेबल मोड्स उनके ज़रिए क्या है काफ़ी वो एग्जाम्पल देते हैं, काफ़ी कुछ उन्हें अपने एक्सपीरियंस से पढ़ाते हैं। यानी कि यहाँ पे टीचर का काम क्या है, बच्चों को अच्छे से सही तरीके से चीज़ों को समझाना। नेक्स्ट है in this phase teacher gives learner a pre determined environment. अब देखिए इस फेज में क्या है, टीचर लर्नर को एक प्री डिटरमाइंड एनवायरनमेंट देते हैं, यानी कि जो उन्होंने सोच रखा था क्लास में पढ़ाने के लिए कि कैसा एनवायरनमेंट होगा, कैसे चीज़ पढ़ानी है, वो सारी चीज़ें वो उनको प्रोवाइड करवाते हैं। The interactive phase of teaching is the classroom interaction between teacher and student. अब देखिए इंटरेक्शन है किसके बीच में, टीचर और स्टूडेंट के बीच में। तो देखिए क्लास में टीचर होते हैं, बच्चे होते हैं, तो उनके बीच में क्या है, इंटरेक्टिव फेस है, इंटरेक्शन है, यानी कि टीचर का बच्चों को समझाना, बच्चों का टीचर के ऊपर ध्यान देना, ये सारी चीज़ें। The interaction में भी वर्बल और नॉन वर्बल। अब देखिए वर्बल भी हो सकता है और नॉन वर्बल भी हो सकता है, यानी कि टीचर देखिए यहाँ पे बोल के आपको समझाते हैं या कुछ चीज़ें आपको इशारों से भी समझाते हैं। Interaction is the most important at this stage. अब देखिए इंटरेक्शन बहुत ज़रूरी है स्टेज में। This is the interchange
between teacher and student by initiation और रिस्पॉन्स ऑपरेशन। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या है, इंटरचेंज है। इंटरचेंज क्या है कि जैसे मान लीजिए टीचर ने क्लास में बच्चों को पढ़ाया, अब बच्चों को कितना समझ में आया तो वो उनका रिस्पॉन्स भी देखा जाता है। तो ये क्या है, इंटरेक्शन हो गया, एक इंटरचेंज हो गया रिस्पॉन्स ऑपरेशन का, कि टीचर ने बच्चों को समझाया, बच्चों ने उनका रिस्पॉन्स दिया, वो चीज़ें। सो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है, so learning is directed in predetermined direction to achieve predetermined goals. अब देखिए जो लर्निंग है वो क्या है, वो प्री डिटरमाइंड गोल है ना। यहाँ पे क्या है कि जो लर्निंग है, या ठीक है, यानी कि लर्निंग है, यानी कि जो टीचर ने देखिए बच्चों को समझाया, अच्छे तरीके से समझाया, तो यहाँ पे क्या है कि बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जो टीचर ने बच्चों को समझाया है तो वो बच्चों के समझ में आए। यानी कि देखिए टीचर ने क्लास में आने से पहले जो जो प्लानिंग की थी पढ़ाने के लिए, जो चीज़ें समझ, अ, अ, सोची थी, वो उस हिसाब से बच्चों को समझाते हैं। The teacher provide learners with verbal stimulation. अब देखिए जो टीचर है वो बच्चों को बोलकर समझाते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें समझा, जैसे आपको मैं देखिए बोल के सारी चीज़ें समझा रहा हूँ। This stimulation can be various kind. अब देखिए बहुत सारी हो सकती हैं, जैसे आस्किंग क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन को आस्क करना, क्वेश्चन पूछना, यानी कि टीचर बच्चों से बीच बीच में क्वेश्चन पूछते हैं। लिसनिंग टू स्टूडेंट रिस्पॉन्स। अब देखिए स्टूडेंट का रिस्पॉन्स क्या है उसे सुनना। जैसे मान लीजिए कि बच्चों को कोई चीज़ समझ नहीं आई, टीचर ने करवाया, अब बच्चे कहते हैं कि क्या ये हमें चीज़ समझ नहीं आई, तो टीचर उन्हें दोबारा से समझाते हैं। तो बच्चों की अच्छ-, बातों को ध्यान से सुनना, रिस्पॉन्स देखना। प्रोवाइडिंग गाइडेंस। अब देखिए उनको गाइडेंस प्रोवाइड करना स्टूडेंट को। गाइडेंस कैसे, जैसे मान लीजिए कि बच्चों को कोई चीज़ समझ में ना आए तो उनको टीचर बताते हैं कि ये चीज़ को ऐसे करना है, उस चीज़ को ऐसे करना है, तो वो क्या है, गाइडेंस हो जाती है। मेकिंग एक्सप्लेनेशन एक्सेट्रा। देखिए एक्सप्लेनेशन है, एक्सप्लेन करना चीज़ों को। जैसे मान लीजिए कि कुछ चीज़ें हैं, जैसे Teaching aptitude है, जैसे Teaching aptitude है, मैंने आपको समझाने से पहले देखिए फर्स्ट लेक्चर में आपको उसका पूरा मीनिंग बताया था कि वो हम क्यों पढ़ रहे हैं, वो चीज़ क्या है। It is known as actual teaching, इसे एक्चुअल टीचिंग कहते हैं। Both students and teachers are involve in this process. अब देखिए इसमें क्या है कि टीचर एंड स्टूडेंट इस प्रोसेस में इन्वॉल्व रहते हैं। The improves the quality of teaching. इसमें क्या है कि जो टीचिंग क्वालिटी है बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होती है। देखिए प्लानिंग में टीचर अपने हिसाब से करते हैं, लेकिन जब एक्चुअल क्लास में पढ़ाना होता है तो बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली उनके साथ जुड़ जाती हैं। तो ये क्या है, टीचिंग की क्वालिटी को इम्प्रूव करता है।
सो नेक्स्ट है implementation aspects at interactive phase. अब देखिए इस इंटरेक्टिव फेज में, इम्प्लीमेंटेशन स्टेज में एस्पेक्ट्स क्या है। This phase of teaching includes all those activity which a teacher used after entering the classroom, includes actual, actual teaching done in the classroom. देखिए ये वो वाला फेज है जब टीचर क्लास में एंटर करके बच्चों को पढ़ाते हैं, यानी कि टीचर द्वारा बच्चों को क्लास में पढ़ाना। In this phase, in this face to face encounter with learner. अब देखिए यहाँ के फेस टू फेस एनकाउंटर यानी कि आमने सामने है बच्चे और टीचर, ठीक है, ये क्या है, उनके बीच में स्पेशल इंटरेक्शन है। Here the teacher use some of the techniques, aids and material plan in the first phase. अब देखिए जो टीचर ने अपना फर्स्ट फेज यानी कि जो लेसन प्लानिंग के दौरान जो टॉपिक सोचा था पढ़ाने के लिए, उसके अकॉर्डिंग टीचिंग, जो टीचर देखिए टेक्निक के इस्तेमाल करेंगे, जो इक्विपमेंट है यानी कि जो टीचिंग सपोर्ट सिस्टम या एड्स है उनका इस्तेमाल करेंगे, मटेरियल जो उन्होंने प्लान किया था वो सारी चीज़ों का इसमें इस्तेमाल करेंगे, यानी कि जो चीज़ें वो प्लानिंग स्टेज में कर चुके हैं अब आ रही है उनका इस्तेमाल करने के लिए।
अब देखिए सेटिंग अप द क्लास में क्या है कि जैसे टीचर ने बच्चों को पढ़ाना है, वो उसका साइज़ क्या होना चाहिए, बच्चों का मूड कैसा होना चाहिए, तो बच्चों का मूड कैसा होता है, वो पढ़ते वक्त कैसा फील करते हैं लर्नर्स, तो ये सारी चीज़ें आती हैं। तो टीचर क्या क्या चीज़ दिमाग में रखते हैं। देखिए जैसे how many in the group are looking attentive, यानी कि, अ, जो कितने ग्रुप है जो अच्छे से ध्यान से अटेंशन होके टीचर की बातों को सुन रहे हैं, वो चीज़ें देखनी पड़ती हैं। How many are negligent and disinterested, कौन से बच्चे इंटरेस्टेड नहीं हैं लेक्चर में, वो भी चीज़ें देखना पड़ता है। हु आर शार्पर वन, सबसे तेज़ कौन है, यानी कि टीचर की बातों को सबसे पहले कौन पकड़ रहा है, कौन अच्छे से समझ रहा है। हु आर ट्रबल मेकर, यानी कि कुछ स्टूडेंट जिनके, अ, कुछ दिमाग में समझ नहीं आता, यानी कि उन्हें हर चीज़ में डाउट है, वो चीज़ें, ये चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ते हैं कि कौन से बच्चे अटेंशन होकर देख रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं, कौन से ध्यान नहीं दे रहे जिनका इंटरेस्ट नहीं है, कौन से बहुत ज़्यादा, अ, जो, अ, शार्पर स्टूडेंट है और कौन से वो है जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। ये चीज़ें टीचर को देखनी होती है क्लास। सो नेक्स्ट देखिए नोइंग द लर्नर्स। अब देखिए जो लर्नर है उनको जानना। अब देखिए knowing the learner means to know about the previous knowledge of new learner, यानी कि जो बच्चे नई चीज़ों को सीख रहे हैं उनको उस चीज़ के बारे में कितनी नॉलेज है। जैसे मान लीजिए टीचर क्लास में बच्चों को टॉपिक पढ़ा रहे हैं, अब उस टॉपिक के बारे में बच्चों को कितनी चीज़ पता है पहले से, वो चीज़ देखनी होती है इसमें। It is done after preserving the class size. अब देखिए ये कब होता है, जब क्लास का साइज, यानी कि क्लास में 10 बच्चे हैं, 20 है, 50 है, 100 है, 200 है, कितने, ये तब देखा जाता है। For this teacher can start by knowing the abilities
Interest, attitude and academic background of the new learner. अब देखिए कैसे देखा जाता है कि बच्चों के अंदर जो सोचने की एबिलिटी कैसी है, ठीक है, इंटरेस्ट कैसा है, एटीट्यूड कैसा है और वो उनका बैकग्राउंड क्या है न्यू लर्नर्स का, तो ये सारी चीज़ें इसमें देखनी होती हैं। नेक्स्ट है स्टार्टिंग टीचिंग। अब देखिए टीचर क्लास में अब पढ़ाते हैं, यानी कि पहले वो देखते हैं क्लास में, क्लास का जजमेंट देखते हैं ना, कितनी क्लास हो, कौन से बच्चे इंटरेस्टेड हैं, कौन से नहीं हैं और उनका बैकग्राउंड कैसा है। अब टीचर क्लास में आके यहाँ पे टीचिंग स्टार्ट कर देते हैं। At this stage the teacher start teaching. अब देखिए टीचर की बारी है मेन पॉइंट पढ़ाने के लिए। This is done after diagnosing by questioning. अब देखिए ये, ये कैसे होता है, क्वेश्चनिंग से, यानी कि टीचर बच्चों से क्वेश्चन पूछते हैं, अगर बच्चे जवाब नहीं दे पाते तब टीचर उनको एक्सप्लेन करते हैं। Here two type of activity are involve, initiation and response. अब देखिए इसमें टीचिंग में दो तरह की एक्टिविटीज होती है, इनिशिएशन और रिस्पॉन्स। अब देखिए initiation, initiation and response are known as verbal interaction. अब देखिए इन दोनों चीज़ों को हम क्या कहते हैं, वर्बल इंटरेक्शन। वर्बल इंटरेक्शन क्या है कि टीचर का बच्चों को या लर्नर को बोलकर समझाना, बोलकर पढ़ाना, तो वो है वर्बल इंटरेक्शन। देखिए बच्चों को भी कोई प्रॉब्लम आए तो वो भी टीचर को बोल के बताते हैं। In this phase all the activities perform by teacher when he enter the classroom are combined together. अब देखिए ये सारी चीज़ें टीचर के द्वारा परफॉर्म की जाती हैं जब वो क्लास में आके बच्चों को पढ़ाते हैं, एंटर करके बच्चों को पढ़ाते हैं। These activities one concerned with the presentation of the content in the classroom. देखिए यहाँ पे क्या है कि ये जो सारी एक्टिविटी है तो इसमें बच्चों को कंटेंट पढ़ाया जाता है प्रेजेंटेशन के द्वारा, यानी कि जो टीचर ने प्लानिंग में जो चीज़ डिसाइड की थी क्या पढ़ाना है, अब वही सारी चीज़ें हैं वो टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो इसमें मेन काम क्या है, पढ़ाना। सो नेक्स्ट हमारा आता है लास्ट पोस्ट एक्टिव फेज, यानी कि इन एवेल्युएशन स्टेज। अब देखिए इसमें क्या है एवेल्युएशन स्टेज में, अब देखिए it is the evaluation phase of teaching. अब देखिए एवेल्युएशन फेज क्या है कि मूल्यांकन करना, एवेल्युएट करना कि टीचर ने जो क्लास में बच्चों को पढ़ाया है वो कैसे पढ़ाया है। It arise when the teacher has left the class and tries to have look back into the what happened in the class. ये तब आता है जब टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ा के चले जाते हैं तो बच्चे क्लास में डिसाइड करते हैं, अब देखते हैं कि क्लास में जो पढ़ाया गया है वो क्या था, वो कैसे था। This phase is concerned with the following activities. अब देखिए कैसे होगा ये।
एवेल्यूशन एक्टिविटीज़, अब देखिए एवेल्यूशन एक्टिविटीज़ कैसे होती हैं, इसके देखिए थोड़े से वे है कैसे। टेस्ट और क्विजेज, यानी कि ये देखना कि जैसे अब बच्चों को मान लीजिए कि पहले टेस्ट डाल दिया, क्विज डाल दिया, बच्चों ने कितना परफॉर्म किया, कैसा परफॉर्म किया वो जानना। By observing students reaction to question, आप देखिए इसमें ये भी देखना कि बच्चों का क्वेश्चन पे रिएक्शन कैसा था, यानी कि अगर मान लीजिए बच्चे इंटरेस्ट लेके पढ़ रहे हैं तो वो ढेर सारे क्वेश्चन पूछते हैं टीचर से, अब उनका इंटरेस्ट हो ही ना, वो क्वेश्चन पूछते ही नहीं है, तो टीचर को पता चल जाता है कि बच्चे का इंटरेस्ट पढ़ने में था या नहीं था। इंस्ट्रक्शनल सिचुएशन एंड कमेंट्स, अब देखिए इंस्ट्रक्शनल सिचुएशन कैसी थी, कमेंट्स कैसे थे, बच्चों का मूड कैसा था, ये सारी चीज़ें। Summing up teaching task, to sum up the teacher ask the question from the learner verbally और इन रिटन फॉर्म। अब देखिए इसमें क्या है कि बच-, जो टीचर ने बच्चों से क्वेश्चन पूछे हैं वो चाहे वर्बली हो यानी कि बोलकर, वो चाहे रिटन फॉर्म में हो, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। The behaviour of the students are also measured in order to evaluate their achievement. अब देखिए इसमें स्टूडेंट का बिहेवियर भी काउंट किया जाता है कि वो कैसा था। In absence of all the all this evaluate activities the entire learning process could be incomplete. अब देखिए अगर हम, अगर हम इन चीज़ों को नज़र, नज़रअंदाज कर दें, इनको ध्यान में रखें ना, तो ये सारी जो चीज़ें हैं इसमें जो चीज़ें करवाई गई हैं वो सारी ही इनकम्प्लीट मानी जाती हैं। यानी कि एवेल्यूशन एक्टिविटी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम देखें इसको रखते नहीं हैं, एवेल्यूशन स्टेज को रखते नहीं हैं, तो टीचिंग यहाँ पे इनकम्प्लीट होती है। अगर हम पोस्ट एक्टिव फेज या एवेल्यूशन स्टेज को रखते हैं तभी हमारी जो टीचिंग है वो कंप्लीट हो पाएगी। सो नेक्स्ट देखिए यहाँ पे evaluation aspect at the post active phase. अब देखिए वो कौन कौन से एवेल्यूशन एस्पेक्ट्स है पोस्ट एक्टिव फेज में। जैसे पहला है determining the exact dimension of behaviour change. अब देखिए यहाँ पे डिटरमाइन करना कि एग्जैक्ट डायमेंशन क्या है बिहेवियर चेंज करने का। देखिए here the teacher compare the actual behaviour change in the students with their expect behaviour changes. अब देखिए जो टीचर ने सोचा था कि बच्चों का मैं बिहेवियर ऐसे चेंज कर दूंगा, क्या वाकई ही वो चेंज हो पाया है उनके अकॉर्डिंग जो उन्होंने सोचा था। If desire behaviour change are observe in maximum students then it means the teaching strategy are very effective. अब देखिए प्लानिंग स्टेज में जो टीचर ने सोचा था मैं कैसे ऐसे क्लास में पढ़ाऊंगा, अब उन्होंने क्लास में पढ़ाया। टीचर ने पहले ये सोचा होगा ना कि मैं बच्चों को ऐसे पढ़ाऊंगा, बच्चों का ये रिएक्शन होगा, तो मान लीजिए कि वही सेम रिएक्शन अगर मैक्सिमम बच्चों का हो तो क्या है, टीचिंग जो है वो बहुत इफेक्टिव मानी जाती है। नेक्स्ट है selection of testing device and technique. अब देखिए
जो टेस्टिंग डिवाइस है और टेक्निक है वो उसके बारे में यहाँ पे देखते हैं कि किन चीज़ों का इस्तेमाल किया गया, टेक्निक का इस्तेमाल किया गया। देखिए, for comparing desired and actual behaviour change the teacher has to select appropriate testing device which are valid and reliable. For this criterion test are more perform than the performance test. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि टीचर ने बच्चों को क्लास में पढ़ाने के लिए जो कौन सी टेस्टिंग डिवाइस का इस्तेमाल किया है, किया है, कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल किया है कि क्या वो वैलिड थे, रिलायबल थे, कि बच्चे उसे समझ पाए हैं, ये सारी चीज़ें उसमें देखी जाती हैं। जैसे मान लीजिए टीचर ने क्लास में मान लीजिए बच्चों को सोचा था कि मैं क्लास में बच्चों को प्रेजेंटेशन देके पढ़ाऊंगा प्रोजेक्टर पे, मान लीजिए एकदम से लाइट चली जाए, इलेक्ट्रिसिटी चली जाए, वहाँ पे कोई इंतज़ाम हो ना, तो वो टीचिंग क्या है वो इफेक्टिव नहीं हो पाती। तो उसके लिए उनको कुछ और साथ में देखना पड़ता है कि मान लीजिए लाइट चली गई है तो वो कैसे उनको समझा पाएंगे, तो उनको वो भी डिसाइड करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। सो नेक्स्ट है यहाँ पे चेंजिंग स्ट्रेटजी ऑफ टेस्टिंग। अब देखिए टेस्टिंग में क्या है कि स्ट्रेटजी जो चेंज होती है वो, यानी कि स्ट्रेटजी को चेंज करना है यहाँ पे। The student testing result is also used for evaluating the effectiveness of the instruction and teaching strategy. अब देखिए जो स्टूडेंट का रिजल्ट है वो भी यहाँ पे इस्तेमाल, वो भी उसे एवेल्युएट करके देखा जाता है कि जो टीचर ने बच्चों को पढ़ाया है तो उनका रिस्पॉन्स कैसा रहा है यहाँ पे, तो क्या वो कारगर साबित हुआ है, क्या वो सही साबित हुआ है यहाँ पे, वो सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। It should provide a base for improving the teaching and changing strategy of teaching. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए कि जो टीचर है उन्होंने देखिए यहाँ पे बच्चों को अच्छे से पढ़ाया, जो उन्होंने सोचा था वो पढ़ाया। अब देखिए यहाँ पे बारी आती है कि जो बच्चों ने उनसे सीखा है, जो कुछ भी सीखा है उसका रिजल्ट क्या निकला है, ठीक है, उसका रिजल्ट क्या निकला है, क्या जो टीचर है उनकी टीचिंग में सुधार होना चाहिए, ठीक है, क्या उन्हें जो अपनी स्ट्रेटजी है उसे चेंज करना चाहिए। अगर मान लीजिए टीचर ने बच्चों को जैसा पढ़ाना था वैसे पढ़ाया, लेकिन बच्चों को समझ में नहीं आया, तो अगली बार क्या होगा, वो बच्चों को और बढ़िया तरीके से समझाएंगे। या मान लीजिए कि टीचर का ही पढ़ाने का तरीका गलत हो गया तो उसे क्या है वो और इम्प्रूव कर पाएंगे। अब देखिए जैसे मान लीजिए बच्चों का रिजल्ट आएगा उस हिसाब से टीचिंग स्ट्रेटजी डिसाइड होती है कि उसे इम्प्रूव करना है या नहीं।
It focus on bringing desired behaviour change in change in the students. अब देखिए यह पे क्या है कि मेन बात यहाँ पे क्या है, मेन ये फोकस करता है कि जो बच्चों का या लर्नर का, जो स्टूडेंट का जो बिहेवियर है उसे अपने तरीके से चेंज करना। It provide the scientific basis for developing effective instruction of the teaching. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि साइंटिफिक बेसिस पे क्या है कि इफेक्टिव इंस्ट्रक्शन जो है वो डेवलप करना, यानी कि क्या है कि जो साइंटिफिक तरीका है उसके आधार पर देखिए कि जो टीचिंग है उसे क्या है इफेक्टिव बनाना, प्रभावी बनाना। The classroom teaching and interaction can be made effective with the background. देखिए जो क्लासरूम टीचिंग है, जो और बच्चों का इंटरेक्शन है वो बैकग्राउंड के ज़रिए क्या है इफेक्टिव बनता है। बैकग्राउंड मतलब कि बच्चों को मान लीजिए उस टॉपिक के बारे में सब कुछ पता हो पहले, अब टीचर समझाए तो बच्चे उसे आसानी से पकड़ लेंगे। मान लीजिए बच्चों को कुछ पता ही ना हो तो उनके समझ में इतना जल्दी नहीं आएगा। Teaching operations ultimately create the appropriate condition of learning for achieving the desired goal. अब देखिए जो टीचिंग ऑपरेशंस है, यानी कि मान लीजिए जो टीचिंग ऑपरेशन है तो वो क्या करते हैं कि जो <clears throat> जो उनके गोल्स हैं, ठीक है, जो उनके डिज़ायर गोल हैं पढ़ाने के लिए, तो वो एक ऐसी, यानी कि जो एक ऐसी कंडीशन आ जाती है बच्चों के लिए, क्या वो उसे समझ पाएंगे, यानी कि जो टीचिंग का गोल है कि बच्चों को आसानी से सारी चीज़ें पढ़ा देना, तो उनका यही बस यही मोटो है कि जो टीचर पढ़ाता है वो अच्छे से पढ़ाए, जो और वो जो बच्चे हैं उसे अच्छे से समझ पाएँ। Teaching can be organise effectively at different level by employing appropriate teaching activities. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो टीचिंग है वो ऑर्गेनाइज तरीके से होती है, डिफरेंट डिफरेंट लेवल के अकॉर्डिंग होती है, ठीक है। यानी कि देखिए जो बच्चों को जो टीचर पढ़ाते हैं वो क्या है, वो लॉजिकल वे में पढ़ाते हैं पहली बात, ऑर्गेनाइज वे में पढ़ाते हैं। इनकी स्टार्टिंग में क्या था और करते करते एंड क्या था वो सारी चीज़ें पढ़ाते हैं, इनकी वो सीक्वेंस वाइज चलते हैं, तभी बच्चों को समझ में आता है। सो, अब हम लास्ट में ये कह सकते हैं, so we can say that the process of teaching start continues even after classroom interaction in the form of evaluation, feedback and other activities. यानी कि देखिए हम ये कह सकते हैं कि जो टीचिंग का जो प्रोसेस है वो क्लास में जाने से पहले स्टार्ट होता है, लेकिन क्लास में एंटर होने के बाद भी चलता रहता है। उसके बाद देखिए एवेल्यूएशन हो गया, फीडबैक हो गया, अदर एक्टिविटी, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। यानी कि टीचर का क्लास में जाने से पहले और क्लास में रहने तक और क्लास में जाने के बाद तक ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं टीचिंग में। All three teaching phases are interrelated, each one helps to modify the other in order to make teaching more meaningful and significant. अब देखिए जो टीचिंग के तीनों फेज हैं, ये जो हमने किए थे अभी जो फेज किए हैं ना हमने, जैसे प्री एक्टिव फेज है, इंटरैक्टिव फेज है, पोस्ट एक्टिव फेज है, ये आपस में क्या है, जुड़े हुए हैं। अब देखिए ये हेल्प करते हैं कि किस चीज़ में सुधार किया जाए। जैसे मान लीजिए कि प्लानिंग स्टेज में क्या आ, उसमें चेंज करना है, प्री इंटरैक्टिव फेज में क्या चेंज करना है, पोस्ट एक्टिव में क्या चेंज करना है, ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें डिसाइड करते हैं, इसलिए आपस में जुड़े हुए हैं। It attempts to measure the desirable change in the behavior in the peoples, resulting in the realization of the specific instructional instructional objective. अब देखिए इसका अटेम्प्ट क्या है, मेजर करना कि क्या जो बच्चों ने बच, जो टीचर ने बच्चों में चेंज सोचे थे, जो डिजायरेबल चेंज सोचे थे बिहेवियर में, क्या वो चेंज कर पाए हैं, क्या उनका जो रिजल्ट कैसा रहा है, ये सारी चीज़ें इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव के अंदर आती हैं। इनकी सिंपल सा ये यहाँ पे देखिए पर्पस क्या है टीचिंग का। टीचिंग का ये पर्पस है कि बच्चों को जो चीज़ सिलेबस समझ में नहीं आता, जो चीज़ समझ में नहीं आती, टीचर उनको अच्छे से प्लान करके उनको अच्छे से समझा दे कि ताकि बच्चे के वो आसानी से समझ में आ जाए, उनको किसी भी चीज़ में कोई भी प्रॉब्लम ना पड़े। तो ये है टीचिंग फेजेस। तो इसमें हमने जाना कि फेजेस ऑफ टीचिंग क्या क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो फेज़ हैं वो कैसे वर्क करते हैं। अब हम बात करेंगे बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ टीचिंग के बारे में। सो, अगर कोई टीचर पढ़ाते हैं, यानी कि जब टीचिंग देते हैं तो उसमें क्या क्या चीज़ें रिक्वायर होनी चाहिए, यानी कि एक टीचिंग में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं, वो सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे। एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन आ जाता है तो आपको अच्छे से पढ़ना है कि ताकि आप इसे आसानी से सॉल्व कर पाएँ। तो बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ टीचिंग में सबसे पहले नंबर एक पे आएंगे टीचर। यानी कि देखिए टीचिंग में सबसे पहले टीचर का होना ज़रूरी है, ये सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है। अगर देखिए टीचर क्लास में ना हो तो बच्चे कैसे पढ़ेंगे, है ना। तो सबसे पहले क्या हो गया कि बेसिक रिक्वायरमेंट किसकी हो गई, टीचर की। उसके बाद देखिए लर्नर यानी कि स्टूडेंट्स। क्लास में स्टूडेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए क्लास में स्टूडेंट हो ही ना तो टीचर किन्हें पढ़ाएंगे, किसको पढ़ाएंगे। इसलिए बच्चों के लिए क्लास बनाई जाती है जिसमें टीचर टीचिंग के द्वारा उनको पढ़ाते हैं। सब्जेक्ट, अब देखिए मान लीजिए क्लास में टीचर भी है, लर्नर भी है या स्टूडेंट भी है, लेकिन सब्जेक्ट भी होना ज़रूरी है कि वो कौन सी चीज़ को पढ़ाएंगे। आप देखिए कि जैसे क्लास में इंग्लिश के टीचर हैं, हिंदी के टीचर हैं, पंजाबी के टीचर हैं और मैथ्स के टीचर हैं, ड्राइंग के टीचर हैं, एसएसटी के हैं, साइंस के, डिफरेंट डिफरेंट टीचर हैं। अब देखिए मान लीजिए क्लास में टीचर लर्नर है, सब्जेक्ट है ही ना, तो वो उनको क्या करवाएंगे, कुछ नहीं। इसलिए सब्जेक्ट का होना ज़रूरी है। एनवायरनमेंट, अब देखिए क्लास में टीचर भी है, लर्नर भी है, स्टूडेंट सब्जेक्ट भी है, लेकिन एनवायरनमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। एनवायरनमेंट क्या है, एनवायरनमेंट हमेशा ही पॉजिटिव वे में होना चाहिए, यानी कि जो टीचर बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं तो बच्चे भी उन्हें अच्छे से समझे, एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट होना चाहिए। ऐसा ना हो कि बच्चे पढ़ाई ना, बच्चे अपना शोर मचाते रहें, टीचर पढ़ाते रहें, तो उन्हें कुछ भी समझ नहीं आएगा।
इंफ्रास्ट्रक्चर, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर। एक टीचर को पढ़ाने के लिए क्या चाहिए? एक टीचर को पढ़ाने के लिए देखिए ब्लैक बोर्ड चाहिए, वाइट बोर्ड हो गया या आजकल स्मार्ट बोर्ड है वो चाहिए, उनको चौक चाहिए या मार्कर चाहिए। सो ये चीज़ें उनको चाहिए, डस्टर चाहिए साथ में, यानी कि प्रॉपर उनको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उनको साथ में देखिए इलेक्ट्रिसिटी भी चाहिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें उनके लिए ज़रूरी हैं। उसके बाद देखिए relationship between teacher and student. अब देखिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो रिलेशनशिप है वो टीचर और स्टूडेंट के बीच में होना बहुत ज़रूरी है। आप देखिए कि रिलेशनशिप कैसा कि मान लीजिए कि टीचर ने बच्चों को समझाया, बच्चों को कुछ समझ में नहीं आया था, वो टीचर से बेहिचक सब कुछ उसे पूछ सकते हैं, तो टीचर उनके प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर देंगे। तो एक पॉजिटिव यहाँ पे रिलेशनशिप होना चाहिए कि बच्चे अपनी बात रखे से डरे ना और टीचर भी सारी बातों को अच्छे से समझा दे। सो नेक्स्ट है यहाँ पे डिसिप्लिन। अब देखिए डिसिप्लिन होना का बहुत ज़रूरी है। डिसिप्लिन का मतलब है कि क्लास में जो टीचर है वो आते हैं, रेगुलर वे में पढ़ाते हैं, बच्चे उसे अच्छे से पढ़ते हैं। वो रेगुलर उसके देखिए टीचर बच्चों को रेगुलर पढ़ाते हैं, उनका टेस्ट लेते हैं, तो बच्चे उनको करते हैं कि ताकि वो एग्ज़ाम में पास हो सके। तो देखिए डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। डिसिप्लिन मतलब कि जैसे टीचर जब तक बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चों का भी है कि वो उसमें शोर ना मचाए। सो ये बेसिक रिक्वायरमेंट है टीचिंग की। सो अभी हम इसको देख लेते हैं एक बार एलेबरेट करके। सो देखिए यहाँ पे सबसे मशहूर, यहाँ पे सबसे फेमस देखिए यहाँ पे कोट है सोक्रेटिस का, a teacher is like a small ship sailing from the land of ignorant people of the land of knowledgeable people. So ये इंपॉर्टेंट है, कई बार देखिए एग्जाम में ये आ चुके कोट, इसलिए मैंने इसमें शामिल किया है, तो आप इसे ऐसे ही याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इस बार एग्जाम में आ गया फिर आप भी इसे अच्छे से याद रखेंगे। सो फ्रेंड्स इसका मतलब यहाँ पे देखिए सिंपल सा ये है कि जो एक टीचर है वो एक छोटे जहाज़ की तरह होता है जो कि अननॉलेजेबल, यानी कि जो देखिए कि अज्ञानी लोगों, यानी कि जिसे हम कहते हैं ना कि अज्ञानी लोग, जिसे हम कहते हैं इन इग्नोरेंट। जैसे मान लीजिए कि टीचर है वो एक छोटा जहाज़ है, एक जहाज़ के समान है, शिप के समान है, लेकिन वहाँ पे जो लोग हैं उन्हें कुछ पता नहीं है, ठीक है, उन्हें कुछ पता नहीं है, इसीलिए क्या होता है कि वो उनको नॉलेज देता है, यानी कि वो उनको नॉलेज देता है, यानी कि जो इग्नोरेंट पीपल है, ठीक है, इग्नोरेंट पीपल है, उनको नॉलेज प्रोवाइड करवाना है। यानी कि देखिए क्लास में बच्चों को कुछ नहीं आता तो टीचर क्लास में आते हैं, बच्चों को समझाते हैं, पढ़ाते हैं, तो बच्चे उनके द्वारा पढ़ते हैं, तो एग्ज़ाम में पास होते हैं। बच्चों का मोटिव क्या है? एग्ज़ाम में पास होना। टीचर का मोटिव क्या है? बच्चों को पढ़ाना। तो स्टूडेंट टीचर के ज़रिए अपना जो सिलेबस कवर करते हैं और साथ में एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं।
सो देखिए पहला यहाँ पे है टीचर। टीचर को देखिए यहाँ पे हम एक्सप्लेन करेंगे पूरा यहाँ पे। सो देखिए the teacher should first analysis and then synthesis. So for better understanding and clarity a problem should be divided into parts for analysis and then the parts can be combined to solve the whole problem by synthesize. अब देखिए यहाँ पे इसका मतलब क्या है। देखिए जो टीचर है वो फर्स्ट टीच को, वो फर्स्ट क्या करते हैं, चीज़ों को एनालाइज करते हैं, then synthesise करते हैं, यानी कि पहले प्रॉब्लम को समझते हैं फिर उसका सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करते हैं। अब देखिए होता क्या है कि टीचर क्या करते हैं कि जैसे उनके सामने कोई आ, किसी चीज़ को उन्हें पढ़ाना है, मान लीजिए उन्हें कोई टॉपिक पढ़ाना है, तो उसके लिए वो बेटर अंडरस्टैंडिंग और क्लैरिटी के लिए क्या करते हैं कि जो चीज़ है उनके सामने जो उन्हें समझानी है तो उसे वे क्या करते हैं कि प्रॉब्लम को कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, फिर उसे एनालाइज करते हैं। डिवाइड करने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि टीचर आपको कोई चीज़ समझाते हैं, ठीक है, मान लीजिए टीचर को पता है कि आपको कल वो चीज़ पढ़ानी है, तो वो खुद उसे तैयार कैसे करते हैं कि वो उस टॉपिक को पहले छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, अच्छे से समझते हैं, फिर उसके बाद उसे इकट्ठा करके उसे कंबाइन कर देते हैं, फिर पूरी जो पूरी प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर देते हैं, तो फिर आपको वो समझाते हैं। यानी कि टीचर यहाँ पे क्या करते हैं कि जो भी उनके सामने टॉपिक होता है पढ़ाने के लिए, पहले वो उनकी कमियों को, उन सभी को पहले वो छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करके फिर उसे अच्छे से कंबाइन करते हैं, फिर आपको वो समझाते हैं। तो ये है टीचर का काम। अब देखिए वर्ल्ड टीचर डे कब मनाया जाता है? पाँच अक्टूबर को, फाइव फिफ्थ ऑफ अक्टूबर। सो आप इसे भी याद रखिए एक बार। सो नेक्स्ट है the teacher uses different method, strategies, aids and learning materials which act as intervening variables. Teacher make hundred of decision per day. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि टीचर एक दिन में क्या है कि बहुत सारे डिसीजन लेते हैं, तो वो देखिए बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज़ करते हैं, जैसे बहुत सारी स्ट्रेटेजी बनाते हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स सिस्टम जैसे एड्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और लर्निंग मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं कि ताकि वो आपको अच्छे से पढ़ा सके। देखिए टीचर के माइंड में दिन में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, बहुत सारे डिसीजन लेते हैं एक दिन में कि आपको कैसे पढ़ाना है। They need to think about student safety, their learning and their other needs simultaneously, all while they also consider their own personal and professional issue. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि उनको अपने कुछ पर्सनल और प्रोफेशनल इशू होते हैं, लेकिन फिर भी वो उसे नज़रअंदाज करते हुए स्टूडेंट की सेफ्टी, स्टूडेंट की लर्निंग, सभी बातों का अच्छे से ध्यान रखते हैं।
Knowledge of teaching method, effective of teaching, principle of teaching, knowledge of subject, knowledge of the nature of students etcetera are also required for effective teaching. अब देखिए इफेक्टिव टीचिंग यानी कि बच्चों को अच्छे से पढ़ाना हो, इंप्रेशन डालना हो, एक अच्छे तरीके से समझाना हो, तो टीचर के पास क्या होना चाहिए, टीचिंग मेथड होना चाहिए, टीचिंग इफेक्ट्स होने चाहिए, प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग होने चाहिए, नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट होनी चाहिए, सब्जेक्ट की अच्छी पकड़ होनी चाहिए, और स्टूडेंट का जो नेचर कैसा है उन्हें कैसे समझ में आएगा ये पता होना चाहिए, तभी इफेक्टिव टीचिंग बनती है। The teacher master over his subject. देखिए जो टीचर है वो अपने सब्जेक्ट का मास्टर होता है, उसे सब कुछ उसके बारे में पता होता है। He used an effective language for communication in order to bring positive change in the behaviour of learner. अब देखिए वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन, ठीक है, यानी कि वो एक ऐसी लैंग्वेज का, एक इफेक्टिव लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं कि जिससे एक बढ़िया कम्युनिकेशन बढ़ता है। किसके बीच में, स्टूडेंट और टीचर के बीच में एक बढ़िया कम्युनिकेशन बनता है। वो कम्युनिकेशन क्या होता है, पॉजिटिव, यानी कि टीचर आसान भाषा में बच्चों को टॉपिक समझा देते हैं, ईजी लैंग्वेज में बच्चों को टॉपिक समझाते हैं, जिससे क्या है बच्चों का इंटरेस्ट पैदा होता है पढ़ने के लिए। सो नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए स्टूडेंट। अब देखिए क्लास में स्टूडेंट का होना ज़रूरी है, स्टूडेंट नहीं होंगे तो टीचर किन्हें पढ़ाएंगे क्लास में। लर्नर या student has to cooperate in the teaching learning process. Learning, learner must follow the teacher for understanding and getting knowledge. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि लर्नर को या स्टूडेंट को भी क्लास में टीचर के साथ कोऑपरेट करना चाहिए, वो कैसे पढ़ा रहे हैं सब कुछ कोऑपरेट करना चाहिए। लर्नर को टीचर की सभी बातों का सभी बातों का अच्छे से फॉलो करना चाहिए कि ताकि उन्हें अंडरस्टैंडिंग हो सके स्टूडेंट को और वो नॉलेज ले सके। इनके मान लीजिए क्लास में टीचर पढ़ा रहे हैं, बच्चे उन्हें पढ़ रहे हैं, लेकिन बच्चों को क्या चाहिए, वो टीचिंग में क्या है कि साथ दे टीचर का, कोऑपरेट करे और जो टीचर समझा रहे हैं उस नॉलेज को ले। Learner should also have an interest in the subject, activity, learning material etcetera. Classroom activity facilitate learning and help student retain information for a long longer period. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो लर्नर है उसका इंटरेस्ट होना चाहिए सब्जेक्ट में, जो टीचर पढ़ा रहे हैं, जो एक्टिविटी है, लर्निंग मटेरियल, इसमें देखिए जो क्लासरूम एक्टिविटी होती है वो स्टूडेंट को हेल्प करता है बहुत लंबे समय तक चीज़ों को सीखने के लिए। Classroom classroom environment should be such that it encourage effective communication and interaction. देखिए क्लासरूम जो एनवायरनमेंट है वो भी अच्छा होना चाहिए कि ताकि बच्चे जो है वो अच्छे से चीज़ों को समझ पाएँ।
The learner और students role is to taken role is to take given information instruction and coordinate that task for himself and begin the task. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो स्टूडेंट है उसका जो रोल है, ठीक है, रोल क्या होता है कि जो उसे इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, जो उसे इंस्ट्रक्शन दी जा रही है, तो वो उसे अच्छे से समझे, उसके साथ कोऑर्डिनेट करे टीचर के साथ। सब्जेक्ट, तो देखिए सब्जेक्ट का बहुत ज़रूरी है, सब्जेक्ट होगा तभी टीचर क्लास में पढ़ाएंगे। सब्जेक्ट क्या है कि subject should be interested for student so that student can also contribute in the process of learning. अब देखिए सब्जेक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होना चाहिए, तभी स्टूडेंट जो है क्लास में टीचर के साथ कंट्रीब्यूट करेंगे। बोरिंग लेक्चर होगा तो स्टूडेंट भी बोर हो जाएंगे। Students understand simple thing easily, so a teacher should approach from simple to complex content. So देखिए यहाँ पे क्या है कि जो स्टूडेंट है वो सबसे पहले आसान चीज़ों को समझते हैं, तो टीचर क्या करते हैं, पहले उनको आसान जो चीज़ें हैं, इजी है वो पढ़ाते हैं, फिर बाद में धीरे धीरे मुश्किल चीज़ें पढ़ाते हैं। अब देखिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आप पाँच किलो जो वेट है वो उठा सकते हैं, तो आप धीरे धीरे जब आपकी कैपेसिटी बनेगी तो आप उसे पचास किलो भी उठा लेंगे। तो यानी कि पहले आपने इजी टास्क किया, फिर आपने कॉम्प्लेक्स टास्क किया। लेकिन देखिए मान लीजिए पहली ही बार में पचास किलो उठा लेंगे तो आपका मोरल डाउन हो जाएगा, तो आप कल से उठाएंगे नहीं। तो यही वजह है टीचर क्या करते हैं, पहले आपको सिंपल चीज़ें समझाते हैं, फिर बाद में कॉम्प्लेक्स चीज़ें लेके चलते हैं। Explain simple concept first and then complex. वही चीज़ आगे देखिए, पहले सिंपल कॉन्सेप्ट है, फिर बाद में कॉम्प्लेक्स और जो कॉन्सेप्ट है उसे समझाते हैं। Teacher to prepare necessary charts, map, tables and models that pertain to the desired topic. देखिए टीचर को टॉपिक को समझाने के लिए चार्ट्स का इस्तेमाल करना पड़ता है, मैप्स का, टेबल्स का, मॉडल का इस्तेमाल करना पड़ता है according to topic. So next है हमारा यहाँ पे देखिए एनवायरनमेंट। तो देखिए चौथे नंबर पे एनवायरनमेंट आएगा। एनवायरनमेंट का पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है। देखिए क्लास में जब टीचर बच्चों को नॉलेजेबल चीज़ें पढ़ाते हैं तो बच्चे उसे अच्छे से समझना ज़रूरी है। पहली बात एनवायरनमेंट पॉजिटिव कैसे होता है कि जो टीचर बच्चों को क्लास में पढ़ाते हैं तो स्टूडेंट का ये सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उन्हें अच्छे से समझें, ठीक है। यानी कि टीचर क्लास में जो पढ़ा रहे हैं वो बच्चे अच्छे से समझें, ये ना हो कि टीचर पढ़ा रहे हैं बच्चे इस क्लास में आ, क्या कर रहे हैं कि हूटिंग कर रहे हैं, ठीक है, उनको डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो ये इन्वायरमेंट होना बहुत ज़रूरी है। यानी कि दूसरी बात क्या है कि जो देखिए इन्वायरमेंट है वो पॉजिटिव होना ऐसे भी है कि शांत जगह होनी चाहिए, वहाँ पे कुछ भी शोर नहीं होना चाहिए, नॉइस बिल्कुल ना हो। ऐसा ना हो कि बाहर जनरेटर चल रहा हो, अंदर टीचर पढ़ा रहे हैं तो कुछ भी समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो वो चीज़ें इसमें आती हैं।
सो नेक्स्ट देखिए यहाँ पे creative a positive learning environment, classroom will allow student feel more comfortable. देखिए जो पॉजिटिव एनवायरनमेंट है लर्निंग का, वो बच्चों को और भी ज़्यादा कंफर्टेबल करते हैं पढ़ने के लिए, कि ताकि जो बच्चे आसानी से उस चीज़ों को पढ़ें। उसके बाद देखिए students growth and development are main objective of teaching. अब देखिए जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, ठीक है, ग्रोथ होता है जैसे चीज़ों का बढ़ना, वृद्धि जैसे हम हिंदी में कहते हैं। डेवलपमेंट होता है विकास, यानी कि आपका जो दिमागी विकास है वो कितना हो रहा है, आपको जो टॉपिक की नॉलेज है वो अभी कितनी है और बाद में कितनी हो जाएगी। ग्रोथ का मतलब होता है कि शरीर का बढ़ना, ठीक है, वो हो गया ग्रोथ बढ़ गई बस, ठीक है। डेवलपमेंट होता है कि दिमाग का यानी कि माइंड का विकास होना। तो मेन क्या है कि आपका ग्रोथ करनी, ठीक है, ग्रोथ भी करनी है, आपको चीज़ें समझानी भी है और साथ में आपको चीज़ों को एलेबरेट करके बताना भी है कि आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाएँ। ग्रोथ में हो गया कि आपको टॉपिक समझा दिया, डेवलपमेंट में हो गया कि आपको उसकी बहुत सारी एक्स्ट्रा नॉलेज दे दी। तो ये मेन है ऑब्जेक्टिव टीचिंग का, which is possible in suitable environment for teaching learning process. देखिए ये पॉसिबल होता है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में, ये पॉसिबल एनवायरनमेंट है। It is easy for student to build new knowledge if they are able to relate it to what they already know. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए एक टीचर ने क्लास में बच्चों को पढ़ाया, अब बच्चों को कुछ चीज़ें पहले से ही पता है उस चीज़ के बारे में, लेकिन पूरी चीज़ें नहीं पता है। तो क्या है कि मान लीजिए कि बच्चों को ऑलरेडी कुछ चीज़ का पता है कि उसे भी आपस में इंटरलेट करके चलना कि ताकि बच्चे उसे आसानी से समझ पाएँ। So teaching should flow from known to unknown. आप देखिए यहाँ पे क्या है कि जो टीचिंग शुड फ्लो, जो टीचिंग का फ्लो है वो क्या होना चाहिए, नोन टू अननोन, ठीक है। Past experience of the student should be link to new teaching है। देखिए मैं वही बात कह रहा हूँ कि जैसे टीचिंग को देखिए, जैसे बच्चों को काफ़ी कुछ पहले पता है उस टॉपिक के बारे में, तो उनको कितना पता है उसको ध्यान में रखते हुए उससे और ज़्यादा थोड़ा सा पढ़ाना, उसे आपस में इंटरलिंक करना। Student will be more open to actively participating in the class. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि स्टूडेंट को जो क्लास में पार्टिसिपेट करना है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव तरीके से करना होता है। सो नेक्स्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर। देखिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। Infrastructure is one of the most basic element necessary to ensure access to education. School classroom are most common place in what in which structured learning take place with group of children. अब देखिए स्कूल में बच्चों को पढ़ाया जाता है, कॉलेज में बच्चों को पढ़ाया जाता है, यूनिवर्सिटी में एक बच्चों को पढ़ाया जाता है, तो उसके लिए ज़रूरी क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर। जैसे मान लीजिए क्लास में टीचर भी है, स्टूडेंट भी है, एनवायरनमेंट भी है, सब कुछ है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है तो वो समझा नहीं पाएंगे। ब्लैक बोर्ड होना ज़रूरी है, वाइट बोर्ड होना ज़रूरी है, चौक हो, मार्कर हो, डस्टर हो, ये होना ज़रूरी है, तभी टीचर बच्चों को पढ़ा पाएंगे। अब देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसलिए।
किताबें होनी चाहिए क्लास में, इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें बेसिक होनी चाहिए। सो नेक्स्ट है टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप। अब देखिए टीचर स्टूडेंट स्टूडेंट जो रिलेशनशिप वो होना बहुत ज़रूरी है, ये कैसा होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे the teacher should also encourage self study among student. देखिए जो टीचर है वो बच्चों को हमेशा ही एक ही बात पे जोर देते हैं कि उन्हें सेल्फ स्टडी करनी चाहिए, यानी कि खुद से उन्हें पढ़ना चाहिए, क्योंकि देखिए जब आप खुद से नहीं पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। दुनिया का कोई भी ऐसा काम तब तक आपको आसान नहीं लगेगा जब तक आप उसे खुद करके नहीं देखते। When teacher have a good relationship with the students, they are more likely feel positive about class. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो टीचर और स्टूडेंट का अच्छा एक रिलेशनशिप हो तो जो स्टूडेंट है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील करते हैं क्लासरूम में। It might be difficult for students to understand the whole topic at once. अब देखिए सारी ही चीज़ें यानी कि पूरा टॉपिक एक ही बार में स्टूडेंट को समझाना बहुत मुश्किल है और स्टूडेंट के लिए एक ही टॉपिक को एक ही बार में समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए अब मैं आपको Teaching aptitude फॉर एग्जांपल आपको मैं पढ़ा रहा हूँ, हमारा Teaching aptitude का यूनिट वन है। अगर मैं आपको सारा एक ही बार में पढ़ा दूँ आपके समझ में कुछ नहीं आएगा, आपके पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। तो इसलिए क्या कर रहा हूँ कि आपको मैं धीरे धीरे एक एक टॉपिक समझा रहा हूँ कि ताकि आप उसे अच्छे से समझ पाएँ। The teacher should present the whole topic by breaking it into smaller parts so that they can grasp, grasp it easily. The approach used here is from whole to part. अब देखिए वही बात है ना कि पूरे टॉपिक को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना कि ताकि स्टूडेंट उसे अच्छे से समझ पाए। They are also more willing to have a go at hard work and ask for help when they need it. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि उनको बहुत ज़्यादा जो टीचर है वो हार्ड वर्क करने के लिए कहते हैं जितना उनके लिए ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए कोई टॉपिक है वो करना है, वो उनके लिए सिलेबस में इंपॉर्टेंट है, तो टीचर कहते हैं कि आपको ये टॉपिक करना ही है, इसके लिए आपको हार्ड हार्ड वर्क करना ज़रूरी है। सो बिना हार्ड वर्क के आपको कुछ भी नहीं मिल सकता। सो नेक्स्ट है डिसिप्लिन। तो देखिए डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। Student discipline is support of good teaching environment in the classroom. देखिए कि जैसे स्टूडेंट है जो है वो डिसिप्लिन में रहेंगे क्लास में, अगर वो सपोर्ट करेंगे तो ये टीचिंग एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। The teacher can plan the lesson to flow from seen to unseen. अब देखिए यहाँ पे क्या है, जो टीचर जो है वो लेसन को प्लान करते हैं वो किस फ्लो में करते हैं, सीन टू अनसीन, यानी कि जो कुछ पता है जो कुछ बच्चों को नहीं पता है वो सारी चीज़ें। Such an approach can be use for better understanding of student. अब देखिए इससे क्या होता है कि स्टूडेंट को अच्छी नॉलेज, अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलती है।
It is support the learning, well being and safety for all students for coordination between teacher and student. अब देखें यहाँ पे क्या है कि, कि जो लर्निंग में जो सेफ्टी है स्टूडेंट्स के लिए, एक अच्छा जो कोऑर्डिनेशन है टीचर और स्टूडेंट के लिए, ये भी डिसिप्लिन के अंदर आता है। जब देखिए जो टीचर है वो बच्चों के लिए सेफ्टी के बारे में सोचते हैं कि बच्चों को क्या चीज़ कितनी पढ़ानी है, ये सारी चीज़ें, तो बच्चे उसे अच्छे से समझते हैं। तो ये क्या है, एक डिसिप्लिन होता है। तो डिसिप्लिन क्या है, सबसे बड़ा यहाँ पे देखिए पॉजिटिव वे में हो, टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चे अच्छे से समझ रहे हैं, तो ये है डिसिप्लिन। ऐसा ना हो कि टीचर पढ़ा रहे हैं, बच्चे शोर मचा रहे हैं, तो टीचर के दिमाग में कुछ नहीं आएगा, बच्चों को भी समझ कुछ नहीं आएगा। सो, उसके बाद देखिए यहाँ पे लास्ट पॉइंट यहाँ पे हम करते हैं, teaching is a continuous process. अब देखिए teaching is a continuous process, teaching जो क्या है कि कॉन्टिन्यूस लगातार चलने वाला प्रोसेस है। So patience, motivation, determination and focus are the real forces which keep student on track. अब देखिए टीचिंग लगातार चलने वाला कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, सो इसमें पेशेंस का होना ज़रूरी है, मोटिवेशन, डिटर्मिनेशन होना ज़रूरी है और फोकस होना चाहिए स्टूडेंट का कि उनको क्या करना है। Teaching is a complex activity, so the teacher needs to be devoted and determined for the better future for of student. अब देखिए कि जो टीचिंग बहुत कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी है, ये सबके बस की बात नहीं है, तो इसलिए टीचर को चाहिए कि वो बच्चों का जो फ्यूचर है वो बेटर वे में लेके आए। While planning the lecture, the teacher should keep in the mind in the psychological need of the students first and then go into the logical arrange to complete. अब देखिए जब टीचर लेसन प्लान करते हैं तो सबसे पहले उनके दिमाग में एक ही बात आती है कि बच्चों का जो साइकोलॉजिकल नीड्स क्या है, बच्चों को क्या ज़रूरत है, बच्चों को बेसिक से पढ़ाना है, कहाँ से पढ़ाना है, ऐसे करके। तो उस हिसाब से क्या करते हैं कि वो लॉजिकल वे में चीज़ों को अरेंज करते हैं कि ताकि वो जब स्टार्टिंग से करवाएं बच्चों को आसानी से समझ में आए। By addressing the psychological needs first, the teacher will be arrange will be able to engage the students. So the lesson plan should be from psychological to logical. अब देखिए क्या है कि यहाँ पे साइकोलॉजिकल नीड को समझेंगे कि बच्चों को कितनी ज़रूरत है टॉपिक को समझाने के लिए, बेसिक से स्टार्ट किया है, कैसे है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए टीचर बच्चों के दिमाग को समझते हैं, तो इसी के बिहाफ पे टीचर अपना लेसन प्लान करते हैं कि ताकि सारी चीज़ें बच्चों को समझ में आ जाएं। तो ये था आज का हमारा lecture phases of teaching and basic requirement of teaching के बारे में। I hope आपको सारी चीज़ें अंडरस्टैंड हो गई होगी, समझ में आ गई होगी। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।